ऐसे ही का तमाम ये तंबो दीवार है, कैसा ही रंगो रूप है पैसा ही माल है।
नमस्कार, Money9 के इस prime time show Money Central में आपका स्वागत है। मैं हूं आपकी होस्ट प्रियंका संभव। आज के दिन के लिए Money9 Central का होस्ट आपको बदला हुआ जरूर नजर आ रहा होगा, लेकिन हमेशा की तरह Money9 के एडिटर अंशुमान तिवारी जी मेरे साथ बने हुए हैं। सर, बहुत स्वागत है आपका। अ, मनी, अ, सेंट्रल वो शो है जिसमें हम देश दुनिया में क्या चल रहा है, अर्थव्यवस्था की नब्ज आपके इसकी क्या मायने हैं, ये सब जानेंगे। अ, लेकिन शुरुआत करने के पहले आपको बताते हैं कि किन खबरों पर हमारा फोकस रहने वाला है। तो सबसे पहले कहाँ खत्म हो रहा है डिस्काउंट का दौर? कंपनियों के मार्जिन घटने लगे हैं, जिस वजह से वे डिस्काउंट पर कैंची चला रही हैं। हम जानेंगे कि इसकी शुरुआत कहाँ से हो चुकी है। इसके बाद अगली खबर hybridvehicles को लेकर है, पता करेंगे कि क्या hybridvehicles सस्ते होने वाले हैं। तीसरी खबर कर्ज के बाजार को लेकर है, बैंक कुछ ऐसा कर रहे हैं जिससे कर्ज सस्ता होने की उम्मीद घटने लगी है। और, अ, इसके बाद बड़ी खबरों का सिलसिला शुरू होगा, जिसमें सबसे बड़ी खबर JM Financial पर हुई सख्ती को लेकर। ऐसी आशंका है कि सख्ती की वजह IPO का घोटाला है, तो इससे समझिए हमारे साथ Gold Loan कंपनियों में भी खलबली मची हुई है। अंत में हम, अ, बताएंगे आपको कि चीन की ग्रोथ को लेकर जो आंकड़े आए हैं ये कितने रियलिस्टिक हैं। क्या चीन अपने लिए सिर्फ 5% ग्रोथ का लक्ष्य ही क्यों रख रहा है और ये लक्ष्य भी क्या पूरा होगा या नहीं, इस पर हम बात करने वाले हैं। तो चलिए मनी सेंट्रल की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले एक ऐसी खबर जानते हैं जो आपकी और मेरी जेब पर असर डालने वाली है। कपड़ों की कमजोर मांग को देखते हुए फैशन रिटेलर्स ने रेडीमेड कपड़ों पर दिए जा रहे डिस्काउंट में कटौती कर दी है। बीते करीब एक तिमाही से रिटेल आउटलेट्स में ग्राहकों की संख्या में कमी आई है, जिस वजह से बिक्री में गिरावट दर्ज की गई है और कमजोर बिक्री की वजह से रिटेलर्स के मार्जिन में कमी आई है। इस मार्जिन की भरपाई के लिए अब रिटेलर्स डिस्काउंट्स को बंद कर रहे हैं। बुरी खबर है अगर आप जो है होली के लिए कपड़ों को खरीदने की तैयारी कर रहे थे तो। अंशुमान सर, लग रहा है कि कपड़ों की महंगाई लौट रही है।
आ, आ, प्रियंका जी, अगर आप इस खबर को एक ताज़ी खबर की रोशनी में देखें जो हमें पता चली थी अभी, दिसंबर की तिमाही के जीडीपी के आंकड़े आए थे और उनमें पता चला था कि भारत की आर्थिक विकास दर 8.4% है। ये खबर बिल-, बिल्कुल उसकी उल्टी है। इसके भीतर जाकर हम देखते हैं कि कहाँ-कहाँ डिस्काउंट्स खत्म हो रहे हैं। देश की बड़ी रिटेल कंपनियों का मानना है और कहना है कि मॉल्स में फुटफॉल्स घट रहे हैं, यानी वहां आने वाले लोगों की संख्या घट रही है, मॉल को चलाने की लागत बढ़ रही है और इसलिए अब रिटेल स्टोर पर डिस्काउंट देना मुश्किल हो रहा है। और इसलिए जो बड़े रिटेल स्टोर्स हैं, खासतौर से गारमेंट्स के ऊपर, उन्होंने डिस्काउंट में कटौती शुरू कर दी है। दूसरा हिस्सा ऑनलाइन सेल्स का है। अगर आप रेगुलर <clears throat> ऑनलाइन बाइंग करते हैं या, या जो ऑनलाइन ई कॉमर्स साइट्स हैं उनसे सामान खरीदते हैं और थोड़े चतुर और, अ, ऑब्जर्विंग, ऑब्जर्विंग कस्टमर हैं, तो आपने भी नोटिस किया होगा कि जोमेटो, स्विगी, अ, अमेजॉन, फ्लिपकार्ट, मिंत्रा, इन्होंने या तो डिस्काउंट हटा दिए हैं या कम कर दिए हैं। दो तरीके के ट्रेंड यहाँ आते दिखाई दे रहे हैं। एक तरफ सरकारी आंकड़े बता रहे हैं कि भारत के आर्थिक विकास दर आठ दशमलव चार फीसदी है, लेकिन उन्हीं आंकड़ों ने हमें बताया कि भारत में कंजम्पशन की ग्रोथ रेट बुरी तरह टूटी हुई है और इसीलिए इन आंकड़ों पर शक भी था कि जीडीपी बढ़ा है, खपत घटी है। तो खपत घटने का एक और सबूत हमारे सामने है। जो ऑफलाइन रिटेल है यानी जो स्टोर रिटेल है उसमें भी मांग घट रही है, लोग कम जा रहे हैं और इसलिए वहाँ डिस्काउंट कम हो रहे हैं और ऑनलाइन सेल्स भी टूट रही हैं। खासतौर से स्टार्टअप्स पर अपने मुनाफे बढ़ाने का, अपने को प्रॉफिट में दिखाने का दबाव बढ़ रहा है, इसलिए वो जितने भी डिस्काउंट्स थे वो कम कर रहे हैं। यहाँ से भारतीय अर्थव्यवस्था में एक और महत्वपूर्ण फ़र्क दिखाई देता है जिसे और गहराई से समझा जाए। चूँकि भारत का एक बड़ा हिस्सा जो मध्य वर्ग और उच्च मध्य वर्ग का है, उस तक अब प्रीमियम प्रोडक्ट्स की मांग सीमित रह गई है, इसलिए भी कंपनियों को दिखाई देता है कि जो ग्राहक मौजूद हैं वो तो मौजूद हैं ही, वो लेने आएंगे ही, उन्हें ना भी डिस्काउंट दिया जाए तो काम चलेगा। नए ग्राहक जुटाना मुश्किल हो रहा है। आमतौर पर कंपनियां डिस्काउंट तब देती हैं जब उन्हें नए ग्राहक जुटाने होते हैं।
हम्म, तो नए ग्राहक जो हैं वो कम पहुंच रहे हैं खरीदारी करने के लिए और अब जो है तैयार हो जाइए, कपड़े महंगे होने वाले हैं, इस पर डिस्काउंट का दौर चाहे ऑफलाइन हो या ऑनलाइन, दोनों में हमें नजर आ रहा है कि कम हो रहा है। चलिए अगली खबर, जेपी मॉर्गन के बाद Bloomberg Index सर्विस भी भारत सरकार के बॉन्ड्स को अपने इंडेक्स में लिस्ट करेगा। मंगलवार को ब्लूमबर्ग की तरफ से ये घोषणा की गई है। बॉन्ड्स की लिस्टिंग अगले साल जनवरी अंत से शुरू होगी। Bloomberg Index में भारतीय बॉन्ड्स की लिस्टिंग से भारत में पाँच से सात अरब डॉलर का अतिरिक्त निवेश आ सकता है। इससे पहले जेपी मॉर्गन ने कहा है कि उसके इमर्जिंग मार्केट इंडेक्स में भारतीय बॉन्ड्स की लिस्टिंग इस साल जून अंत से शुरू करेगा। जेपी मॉर्गन इंडेक्स में भारतीय बॉन्ड्स की लिस्टिंग से भारत में करीब 30 अरब डॉलर का अतिरिक्त निवेश आने की संभावना है। तो बॉन्ड इंडेक्स में लिस्टिंग का सरकार के कर्ज कार्यक्रम पर अंशुमान जी किस तरह का असर आप देख रहे हैं?
भारत के बॉन्ड मार्केट के लिए ये बड़ा, बहुत बड़ा टर्निंग पॉइंट है। लगभग जैसा आपको नब्बे के दशक की शुरुआत में विदेशी निवेशकों के भारतीय स्टॉक मार्केट में आते समय दिखाई दिया था, वो भी भारतीय बाजार के लिए बड़ा टर्निंग पॉइंट था जब भारत ने विदेशी निवेशकों को, एफ पी आईज़ को भारतीय बाजार में आने के लिए खोला था। और उसके बाद का किस की कहानी आप जानते हैं कि भारत विदेशी निवेशकों का पसंदीदा बाजार बन गया है इमर्जिंग मार्केट्स के तौर पर। बॉन्ड मार्केट आमतौर पर बंद था और था भी तो बॉन्ड मार्केट में सरकार के बॉन्ड बिकने नहीं आते थे जहाँ विदेशी निवेशकों को निवेश की इजाज़त दी जाए। सरकार ने क्रमशः 2019 के बाद इस, इस, इस हिस्से को थोड़ा उदार करना शुरू किया। पहले फुल्ली एक्सेसिबल रूट के तहत निवेश की लिमिट बढ़ाई गई, विदेशी निवेशकों के लिए कोटा तय किया गया जो सरकारी बॉन्ड्स में वो ला सकते थे, और अब इस बात की घोषणा हो गई कि भारतीय सरकार के bond, sovereign bond, bond market में लिस्टेड होंगे और दुनिया के दो बड़े बॉन्ड इंडेक्स में जेपी मॉर्गन और ब्लूमबर्ग में ट्रेड होंगे। करीब करीब ये माना जा रहा है कि 330 बिलियन डॉलर के आसपास के 23 FAR bond, fully accessible route bond list होने जाएंगे।
तीस बिलियन डॉलर के आसपास की के, के निवेश का, का या कर्ज की सुविधा सरकार को मिलेगी एक बॉन्ड इंडेक्स से जो जेपी मॉर्गन का है, और पाँच से छः बिलियन डॉलर जो अगले साल ब्लूमबर्ग के, के जरिए आएगा। सरकार चूंकि कर्ज में के बोझ में दबी हुई है, हम आपको बताते चले आ रहे हैं कि आईएमएफ ने बताया है कि भारत में कर्ज और जीडीपी का रेशियो सौ फीसदी से ऊपर निकल गया है। घरेलू बाजार में ब्याज दरें बेहद ऊंची हैं। केंद्र सरकार को अपने कर्ज की, आ, की आ, का कार्यक्रम छोटा करना पड़ेगा या कर्ज के नए स्रोत ढूंढने होंगे। इस साल के बजट में केंद्र सरकार ने जिस तरीके के खर्च का आकलन किया है और अगले साल का जो आकलन हमें मिल रहा है उस हिसाब से सरकार ने अपने कर्ज का लक्ष्य भी कम किया है। और ऐसी स्थिति में गवर्नमेंट को अपनी फिनांसिंग के लिए अब इन बॉन्ड मार्केट के रास्ते में जाना पड़ेगा। भारतीय बॉन्ड वहाँ लिस्ट होंगे और उससे जो पैसा मिलेगा वो सरकार के कर्ज कार्यक्रम को मदद करेगा। सरकार को भारतीय बैंकों से कर्ज लेने की जो की जो ज़रूरत है उसमें थोड़ी कमी आने की संभावना है।
लेकिन अंशुमान जी, भारत की रेटिंग को लेकर कई चिंताएं रही हैं। ऐसे में ये जो पूरा हम देखेंगे ये बॉन्ड लिस्टिंग, इसको लेकर के इस रोशनी में आपको क्या लग रहा है, इसमें कुछ दिक्कतें आ सकती हैं क्या? रेटिंग को लेकर जो सवाल रहे हैं, कई लोगों ने सवाल उठाए हैं इस पर।
ये दूसरा जोखिम भरा हिस्सा है। बॉन्ड मार्केट दुनिया का सबसे क्रूर, सबसे निर्मम मार्केट माना जाता है। कहता, कहा जाता है कि बॉन्ड मार्केट दुनिया में किसी को माफ़ नहीं करता। अर्जेंटीना, रशिया, मैक्सिको, ग्रीस, दर्जनों किस्से हैं इतिहास में जहां पर बॉन्ड मार्केट ने दुनिया की सरकारों में जरा सी गलतियां पाए जाने पर उन्हें ज़बरदस्त सजा दी है। बॉन्ड विजिलांतेस दुनिया के सबसे क्रूर, सबसे निर्मम निवेशक होते हैं। तो भारतीय अर्थव्यवस्था या भारत का बजट अब दुनिया के सबसे सख्त स्कूल में पहुंच गया है, जहां सबसे सख्त हेडमास्टर हैं और वो, वो जिस तरीके की परफॉर्मेंस चाहेंगे वो भारतीय अर्थव्यवस्था को देनी होगी। और यहाँ ये सवाल जरूर लोगों के दिमाग में होगा और संदेह के तौर पर होगा कि भारत की सॉवरेन रेटिंग तो बेहद खराब है, जंक से एक लेवल के ऊपर की है और लगभग एक दशक बीत रहा है। अब तो भारत में लोगों ने कहना शुरू कर दिया है कि स्टैंडर्ड एंड पुअर और मूडीज को भारत की ग्रोथ है, बाकी चीज़ें दिखाई नहीं देती, भारत की रेटिंग में कोई बदलाव नहीं किया गया। इधर दो महत्वपूर्ण खबरें भारत बॉन्ड मार्केट में आ, लिस्टिंग के लिहाज से नकारात्मक हैं। भारत का राजकोषीय घाटा बढ़ा हुआ है, कर्ज आईएमएफ कह, कह रहा है कि जीडीपी के सौ फीसदी के बराबर है। ऐसी स्थिति में भारत की साख कितनी सुधरेगी, इस आधार पर बॉन्ड मार्केट में भारतीय बॉन्ड बॉन्ड्स की लिस्टिंग और उसका उनकी ट्रेडिंग और निवेशकों का व्यवहार उस पर पता चलेगा। लेकिन फिर भी भारतीय भारतीय बॉन्ड बाजार, सरकारी बॉन्ड का बाजार विदेशी निवेशकों के लिए खुल रहा है और अब भारतीय अर्थव्यवस्था दुनिया के सबसे सख्त निवेशकों के, सबसे कठोर, सबसे ज़्यादा निर्मम निवेशकों की निगाह में पहुंच रही है। और इसलिए चाहे वो अकाउंटिंग की पारदर्शिता हो, फिस्कल डेफिसिट को कंट्रोल करना हो, कर्ज के कार्यक्रम को साफ सुथरा रखना हो, इस मामले में कई बड़े सुधार आने वाले समय में होते हैं। आमतौर पर सरकारें आदतन सुधार तब तक नहीं करती जब तक कोई खतरा या जोखिम ना हो। तो इस सहारे मान सकते हैं कि बॉन्ड मार्केट में लिस्ट होने के बाद भारत की सरकार के बजटों का, कामकाज का, वित्तीय व्यवस्था का तौर तरीका पारदर्शी होगा और उस पारदर्शिता सबके लिए बेहतर है।
चलिए, तो कठोर स्कूल में पहुंच रहे हैं भारत और एक रियल लिटमस टेस्ट यहाँ पर होगा। अगली खबर, भारत और यूके के बीच मुक्त व्यापार समझौते की घोषणा से पहले ही भारत ने यूरोपियन यूनियन के साथ मुक्त व्यापार समझौते पर बातचीत शुरू कर दी है और रिपोर्ट्स के मुताबिक इस बातचीत में यूरोपियन यूनियन में लगी गैर टैरिफ रुकावटों पर भारत का ज्यादा जोर है। रिपोर्ट के मुताबिक भारतीय वार्ताकारों की तरफ से फार्मा, इंजीनियरिंग, इलेक्ट्रिकल और कृषि सेक्टर की गैर टैरिफ रुकावटों को हटाने को लेकर ज्यादा जोर दिया जा रहा है। यूके के साथ अभी तक एफटीए पर कोई डिसीजन नहीं पहुंचे हैं और अब बात आ रही है यूरोपियन यूनियन की। इस खबर को आप कैसे देखते हैं?
यूरोपियन यूनियन के साथ प्रियंका जी सात दौर की वार्ताएं हो चुकी हैं एफटीए को लेकर भारत की, और दुनिया का सबसे कठिन ब्लॉक है जिसके साथ डील करना बेहद मुश्किल है। ईयू दुनिया का सबसे डिमांडिंग ब्लॉक है, उसके साथ कोई फ्री ट्रेड एग्रीमेंट करना बेहद कठिन होता है, क्योंकि एक तो वो समूह है, उसमें कई सारे देशों के अलग अलग व्यापारिक हित प्रभावित होते हैं और यूरोपीय समुदाय उन सारे देशों की तरफ से बात करता है। और दूसरी बात यह कि यूरोपीय समुदाय ने पिछले तीन चार साल के दौरान जिस तरह से कार्बन क्रेडिट को लेकर, जिस तरह सुरक्षा संबंधी, स्वास्थ्य संबंधी नियमों को लेकर जिस तरीके की शर्तें लगाई हैं, वो तो अमेरिका और जापान और चाइना की जैसे बड़े जो निर्यातक देश हैं उनके लिए भी चुनौती बन रही। अभी हाल में अबू धाबी में हमने देखा कि भारत और यूरोपियन भारत और यूरोपीय समुदाय के बीच सीधा टकराव दिखाई दिया कृषि के मुद्दे पर, निवेश के मुद्दे पर, फिशिंग के मुद्दे पर। ऐसी स्थिति में भारत के लिए यूरोपीय समुदाय को को संतुष्ट कर पाना, उसकी शर्तों के हिसाब से तैयार कर पाना मुश्किल होगा। और जो आपने यूके का संदर्भ दिया वो सही है, क्योंकि यूके एक छोटी अर्थव्यवस्था है, यूरोपियन यूनियन से बाहर है, वहाँ भी दो साल होते हैं को चले आए, सरकार अब चुनाव में जा रही है। भारत और यूके का एफटीओ एफटीए कई महत्वपूर्ण मुद्दों पर, चाहे वो इंपोर्ट ड्यूटी हो या व्हीकल्स पे, वाहनों पे टैक्स की रियायत करने की बात हो, इन सारे मुद्दों पर सहमति के से अभी भी वंचित है, सहमति से महरूम है। और यूरोपियन यूनियन के साथ तो बड़ा बड़ा एजेंडा है। तो ये दो दो महत्वपूर्ण एफटीए कब तक सामने आएंगे देखना देखना होगा, क्योंकि यूरोपियन यूनियन के ट्रेड रूल्स काफ़ी कठिन हैं और भारत अलग अलग मंचों पर यूरोपियन यूनियन के साथ ट्रेड नियमों को लेकर टकरा भी रहा है, आपत्ति भी दर्ज करा रहा है, जैसे कि कार्बन टैक्स को लेकर भारत ने स्पष्ट रूप से कहा है कि अगर कार्बन टैक्स लगाया गया तो भारत उसका विरोध करेगा।
चलिए, तो एफटीए पर बात बनती है या नहीं, जब ये खबर जैसे डेवलप होगी आपको पता है Money9 में ही आपको आना होगा इसके फॉलोअप के लिए। अगली खबर, प्रधानमंत्री की इकोनॉमिक एडवाइजरी काउंसिल ने सभी ऑटो कंपनियों के लिए एक निश्चित संख्या में इलेक्ट्रिक व्हीकल निर्माण को अनिवार्य बनाने का सुझाव दिया है। इस सुझाव में ऑटो कंपनियों की कुल निर्माण क्षमता में इलेक्ट्रिक वाहनों का निश्चित प्रतिशत तय करने की बात कही गई है। इसके अलावा इलेक्ट्रिक वाहनों की मांग बढ़ाने के लिए काउंसिल ने सरकारी विभागों में भी बड़ी संख्या में इलेक्ट्रिक वाहनों के इस्तेमाल को सुनिश्चित करने का भी सुझाव दिया है। तो ये प्रधानमंत्री सलाह सलाहकार समिति जो सुझाव लागू करने की बात कर रही है, आपको लग रहा है कंपनियों को कहा जा रहा है कि भाई आपके लिए ये अनिवार्य होगा, कंपनियां मानेंगी?
ये पहली बार ऐसा सुझाव आया, इसके पीछे का तर्क समझना ज़रूरी है। भारत में इलेक्ट्रिक व्हीकल को लेकर पाँच छः साल में काफ़ी चर्चाएं हुई, सब्सिडीज़ भी दी गई, सरकार ने बाद में सब्सिडी की स्कीम बंद कर दी। टू व्हीलर का किस्सा आपको पता है कि टू व्हीलर को लेकर सब्सिडी दी गई, फिर उसमें घोटाले हुए और स्कीमें बंद कर दी गई। सरकार के भीतर जो नीति निर्माता हैं वो कहीं ना कहीं ये बात महसूस कर रहे हैं कि सब्सिडी देने के बाद, चार्जिंग नेटवर्क बनाने के बाद, तरह तरह के प्रोत्साहनों के बाद भी इलेक्ट्रिक व्हीकल की डिमांड और प्रोडक्शन में कोई बड़ी बढ़ोतरी नहीं हुई। आंकड़े हमारे सामने हैं। भारत में जो टोटल व्हीकल्स प्रोड्यूस होते हैं उनमें से इलेक्ट्रिक व्हीकल का परसेंटेज 0.21 है, एक फीसदी भी नहीं है। और इसमें भी अगर फोर व्हीलर्स को जोड़ लिया जाए तो 0.08% है, यानी जितने चार पहिया वाहन बनते हैं, कारें बनती हैं, उनमें इलेक्ट्रिक व्हीकल 0.08% है। और इसलिए अब जो प्रधानमंत्री की इकोनॉमिक काउंसिल है उसका कहना यह है कि एक शर्त ही लगा दी जाए कि कंपनियां इतने परसेंट तक, एक निर्धारित प्रतिशत तक इलेक्ट्रिक व्हीकल बनाएंगी और जब बनाएंगी तो उन्हें बेचना भी पड़ेगा। तो कोशिश ये है, दबाव ये है कि कंपनियां बनाएं और उन्हें बेचें, क्योंकि कंपनियां इलेक्ट्रिक व्हीकल को बहुत प्रोत्साहित नहीं कर रही। बाजार में मांग कम है, चार्जिंग की समस्याएं हैं, सपोर्टिंग इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, लोगों को इलेक्ट्रिक व्हीकल महंगे पड़ते हैं, बहुत सारी और बाधाएं हैं जिनके कारण वो बिकते नहीं, और बिकते नहीं तो कंपनियां उन्हें बनाती नहीं है। तो जब तक उनको बनाने पर बाध्य नहीं किया जाएगा, प्रोडक्शन नहीं बढ़ेगा तो कॉस्ट कम नहीं होगी। तो एक कोशिश इस तरह की है कि अगर एक पाँच परसेंट या दस परसेंट ईवी बनाने का लक्ष्य रख दिया जाएगा तो फिर बाजार में ईवी आने लगेंगे। ये कोशिश है, कंपनियां इसे मानेंगी कि नहीं ये देखना होगा, क्योंकि सरकार को इस मामले पर कंपनियों से बात करनी होगी।
लेकिन एक और कदम, फ्लेक्सी फ्यूल को लेकर चर्चाएं गर्म हैं और इस पर सरकार टैक्स घटाने की बात कहती हुई नजर आ रही है। आपको लग रहा है फ्लेक्सी फ्यूल मतलब ईवी से एक तरह से हम आगे बढ़ रहे होंगे, फ्लेक्सी फ्यूल जिसमें आपको जो है फ्लेक्सी फ्यूल में hybrid car का वर्जन होता है, तो फ्लेक्सी फ्यूल पर टैक्स घटाने का ये आइडिया आपको सरकार का कैसा लग रहा है?
ये तरीका थोड़ा समझ में आ रहा है, हालांकि अब तो चुनाव का समय पर माना जा रहा है कि hybrid व्हीकल्स पर या फ्लेक्सी फ्यूल व्हीकल पर जीएसटी में कमी की जा सकती है। इलेक्ट्रिक व्हीकल का पूरा जो हुपला था, पूरा जो पूरी जो फ्रेंजी थी, अब वो धीमे धीमे पूरी दुनिया में सेटल हो रही है। हम विस्तार से आपको इकोनॉमिकम में बता चुके हैं कि कैसे पिछले साल दुनिया के सभी प्रमुख देशों ने ईवी पर सब्सिडी में कटौती की, और जिसमें चाइना सबसे आगे था, यूरोप के देशों ने भी, अमेरिका ने भी, और उनको ये दिखाई दिया कि प्योर इलेक्ट्रिक व्हीकल की डिमांड दुनिया में नहीं दिखाई दे रही। प्योर इलेक्ट्रिक व्हीकल बनाना महंगा है, उसकी चार्जिंग के लिए एक बड़ा नेटवर्क चाहिए, और दुनिया के ग्रिड इतने सारे इलेक्ट्रिक व्हीकल को संभाल पाने में सब में मुश्किल है। हाइब्रिड को एक बेहतर विकल्प माना जा रहा है, जो नॉर्मल कन्वेंशनल फ्यूल व्हीकल से एक पीढ़ी आगे का वाहन होता है, पर प्योर इलेक्ट्रिक व्हीकल से एक पीढ़ी पहले का वाहन होता है। तो सरकार की तरफ से प्रस्ताव है, जो कि शायद चुनाव के बाद पता चलेगा, जहां हाइब्रिड व्हीकल के ऊपर, जिनमें जो दो ईंधनों पर चलते हों, एक कन्वेंशनल ईंधन हो गैसोलीन या डीजल, और दूसरा बैटरी हो, इलेक्ट्रिक व्हीकल हो, इनके इन पर थोड़ा प्रोत्साहन बढ़ाया जाए।
ये ईवी के विशेषज्ञ और ईवी पॉलिसी वाले भी मान रहे हैं कि hybridvehicles को बढ़ावा देकर आप बहुत सारी समस्याओं से बच भी सकते हैं, कार्बन उत्सर्जन भी रोक सकते हैं और चार्जिंग नेटवर्क बनाना और बाकी चीज़ों, चीज़ों के खर्चे को बचा भी सकते हैं। तो यह भी कहना मुश्किल है कि ईवी की जगह हाइब्रिड भविष्य है या केवल ईवी भविष्य है। ये बहस पूरी दुनिया में बड़ी दिलचस्पी से अलग-अलग बाजारों में चल रही है। लेकिन सरकारें इस बात पर अब मुतमईन हैं कि सीधे ईवी को प्रोत्साहन देने के बजाय अगर हाइब्रिड वाहनों को प्रोत्साहन दिया जाए तो शायद बात बन सकती है।
ठीक है, तो फ्लेक्सी फ्यूल जो है वो भविष्य हो सकता है, लेकिन अभी बात बनी नहीं है पूरी तरह से, कोशिशें जारी हैं। अगली खबर, लिक्विडिटी की कमी से जूझ रहे बैंकों को क्रेडिट मांग को पूरा करने के लिए महँगी दरों पर कर्ज उठाना पड़ रहा है। रिजर्व बैंक के आंकड़े बताते हैं कि बैंकों ने सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट के जरिए 3.81 लाख करोड़ रुपए की पूंजी जुटाई है, जो अप्रैल 2014 के बाद डिपॉजिट सर्टिफिकेट के जरिए जुटाई गई सबसे बड़ी राशि है। बैंकों ने इस बार ये राशि 8.22% की दर पर जुटाई है, जो मई 2019 के बाद सबसे ज्यादा ब्याज दर भी है। बैंकों की तरफ से इतनी महँगी दर पर उठाए गए कर्ज के बाद उनकी तरफ से दिया जाने वाला कर्ज और महँगा हो सकता है। तो अंशुमान जी, इस स्थिति को आप कैसे रीड कर रहे हैं? बैंक आपको किस तरफ जाते हुए नजर आ रहे हैं?
देखिए, वैसे तो सीडी जो पूरा बैंकिंग सिस्टम है उसके जो डिपॉजिट सिस्टम है उसका हिस्सा केवल 2% रखते हैं। अगर आप आंकड़ों को देखें पूरे बैंकिंग सिस्टम में तो जितना डिपॉजिट जमा हो रहा है उसका 2% हिस्सा है। 3.81 लाख करोड़ रुपए के आसपास का, के, के, का सीडी का शेयर है भारत के बैंकिंग सिस्टम में, में अभी के हिसाब से। लेकिन जो रेट है वो काफ़ी इंडिकेटिव है। जो 8.22% का ब्याज की ब्याज दर बैंकों को सीडी जुटाने के लिए देनी पड़ रही है, ये इस बात की तरफ संकेत कर रही है कि बैंकों के पास पूंजी की ज़बरदस्त कमी है, लिक्विडिटी की ज़बरदस्त कमी है। रेगुलर एफडी के अलावा भी जो बाकी लोगों की बचत आ रही है वो पर्याप्त नहीं है। क्रेडिट की डिमांड लगातार बनी हुई है, महँगी दरों पर भी क्रेडिट की डिमांड बनी हुई है और उसे फिनांस करने के लिए बैंकों को नई पूंजी की ज़रूरत है और उस पूंजी के लिए वो बेहद महँगे दर पर कर्ज उठा रहे हैं, जो कि 8% है। अगर आप 81 बॉन्ड्स को देख लीजिए या बाकी जरिए देख लीजिए जहाँ से पैसा बैंकों को पूंजी के तौर पर मिल रहा है। और इस हिसाब से ऐसा लगता है कि बैंक ब्याज दरों में लंबे समय तक कमी ना होने के लिए तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि आप 8% और 9% पर जब डिपॉजिट्स जुटा रहे होंगे तो आने वाले समय में उन डिपॉजिट्स की सर्विस करने के लिए आपको लोन के रेट डबल डिजिट में रखने होंगे, 9% 10% पर, तभी बैंक्स उस डिपॉजिट की सर्विस कर पाएँगे और जो रिटर्न होगा उसे, उसे डिपॉजिटर्स को दे पाएँगे। और ये एक किस्म का विशेष साइकिल है, एक किस्म का दुष्चक्र है जिसकी तरफ बैंक <clears throat> बढ़ते दिखाई दे रहे हैं। और इसलिए ऐसा लगता है कि डिपॉजिट्स के साथ के तरफ से अगर आप देखें तो आपको महसूस होगा कि अगले 6 महीने या साल भर तक भारत में ब्याज दरों में, कर्ज पर ब्याज दरों में किसी बड़ी कमी की उम्मीद नहीं है।
चलिए, और अब इसी के साथ बढ़ते हैं सबसे बड़ी खबर की तरफ।
पहले पेटीएम, फिर आईएफएल और अब JM financial. रिजर्व बैंक की तरफ से उन सभी कंपनियों पर सख्ती की जा रही है जिनको लेकर केवाईसी नियमों के उल्लंघन के मामले सामने आए हैं। ताजा मामला JM Financial का है। रिजर्व बैंक ने कंपनी पर शेयर्स और डिबेंचर्स के बदले कर्ज देने पर तुरंत रोक लगा दी है। साथ ही IPO निवेश को फाइनेंस करने पर भी रोक लगाई गई है। रिजर्व बैंक को JM Financial की कर्ज प्रक्रिया में कुछ गंभीर खामियां मिली हैं, जिसके बाद उस पर यह कार्रवाई हुई है। रिजर्व बैंक की इस कार्रवाई के बाद बुधवार को शेयर बाजार में कंपनी के शेयर में भारी गिरावट भी देखने को मिली है। अंशुमान जी, ये JM Financial कर क्या रही थी?
मनी सेंट्रल के दर्शकों को याद होगा कि हम लोग इससे पहले विस्तार से चर्चा कर चुके थे कि IPO मार्केट में कुछ ऐसा चल रहा है जिस पर, जिससे नियामक असहज हैं। सेबी ने खुलकर ये बात कही थी कि IPO मार्केट में बबल बन रहा है, आ, बाकी भी रेगुलेटर्स की निगाह इस पर बनी हुई थी और आज उस पूरे बबल का एक सूत्र JM Financial के पास से मिला। पूरा बबल तो अभी नहीं पता है कि क्या क्या और है, पर एक महत्वपूर्ण सूत्र मिला क्योंकि रेगुलेटर ने, आरबीआई ने JM Financial पर कार्रवाई की। JM Financial को IPO फाइनेंसिंग से रोक दिया गया और एनसीडी की फाइनेंसिंग से रोक दिया गया। अब आप पिछले एक साल के अंदर जो भारत में, में 300 गुना, 400 गुना, 200 गुना सब्सक्रिप्शन वाले आईपीओज हैं, उनको, उनकी तस्वीरें याद करें, उनकी खबरें याद करें और उनकी लिस्टिंग याद करें और फिर देखें कि क्या भारत के IPO में सचमुच ऐसा ही चल रहा था जो आर, जो आरबीआई ने पकड़ा है। JM Financial पर जो कार्रवाई की गई इस वजह से की गई कि JM Financial ने कुछ खास कस्टमर्स को कर्ज देकर IPO और एनसीडी खरीदने के लिए प्रेरित किया था और उस कर्ज के जरिए IPO में बिड की गई और उनके जो, उनकी जो, जो कंप्लायंस के नियम थे, उनकी जो क्रेडिट की अंडरराइटिंग थी वो बहुत साफ सुथरी और क्लियर नहीं थी। आरबीआई ने पाया कि JM Financial के पूरे कामकाज में जो इक्विटी फाइनेंसिंग, IPO फाइनेंसिंग और एनसीडी फाइनेंसिंग है उसमें गहरी खामियां हैं और खासतौर से IPO के मामले में, और उसके बाद इसे रोक दिया गया। हालांकि JM Financial के पूरे पोर्टफोलियो में IPO फाइनेंसिंग का हिस्सा करीब 900 करोड़ रुपए है, 15,000 करोड़ के आसपास का पोर्टफोलियो है। JM Financial का यह कहना है कि हाँ, IPO फाइनेंसिंग करना या इक्विटी फाइनेंसिंग करना उनका पुराना काम है और वो इस कारोबार को कर रहे हैं, लेकिन ये जो मुद्दा है कुछ खास खातों में पैसे देकर उनसे IPO खरीदवाने का, वो मुद्दा गंभीर होता दिखाई दे रहा है। और ऐसा माना जा रहा है कि केवल JM Financial नहीं, कई और भी एनबीएफसीज ने जो भी IPO का बबल बना है, IPO की जो फ्रेंजी दिखाई दी है, उसमें में निवेशकों से को पैसे देकर बिड करवाए हैं, एप्लीकेशंस डलवाए हैं और उसके बाद उनके सब्सक्रिप्शन बढ़ते हैं, सब्सक्रिप्शन बढ़ने के बाद अच्छी लिस्टिंग होती है और लिस्टिंग के बाद उसके लिस्टिंग गेंस लेकर निकल जाया जाता है। तो ये परिस्थिति अब जिसकी, जिसकी आशंका थी वो अब स्पष्ट होकर सामने आती दिखाई दे रही है।
और रेगुलेटर के रडार में एक और कंपनी Gold Loan को लेकर के काफी पॉपुलर आईएफएल, इस पर भी सख्ती हुई है। आईएफएल में क्या खामियां जो है अभी हमें सामने नजर आ रही हैं?
आईएफएल में और गंभीर चीज़ें पाई गई। आईएफएल के अंदर यह पाया गया कि आईएफएल का जो आईएफएल Gold Loan देती है तो गोल्ड को मॉर्गेज करती है, गिरवी रखती है और उसके बदले लोन देती है। आरबीआई ने अपने ऑडिट में, अपनी जांच में पाया कि आईएफएल ने अपना जो अंडरलाइंग एसेट है यानी गोल्ड है, जिस एसेट पर वो लोन दिया जाता है, उसके पोर्टफोलियो को ओवर वैल्यू किया था, उसकी कीमत ज़्यादा दिखाई थी चूँकि उस, उससे पोर्टफोलियो बड़ा दिखाई देता था। इसके अलावा अलग-अलग ब्रांचेस में जहाँ-जहाँ वो गोल्ड जमा किया गया और बाकी जो हिसाब किताब थे उनमें कई डिस्क्रिपेंसीज थी, उनमें कई सारी गलतियाँ थी। और ये ओवर वैल्यू इसलिए किया गया कि उस ओवर वैल्यू पर शायद ऑक्शनिंग की जा सके, क्योंकि Gold Loan कंपनियां जब कोई डिफ़ॉल्ट होता है तो उसका गोल्ड उसको ऑक्शन करती हैं, उसे बेचती हैं, तो इस ओवर वैल्यूएशन के कारण ऑक्शनिंग की जा, जाए। और इस पूरे मामले के कारण आईएफएल पर बेहद सख्त कार्रवाई हुई, उसका Gold Loan का पोर्टफोलियो रोक दिया गया है, उसे, आ, उसे Gold Loan, आ, बे-, आ, देने से रोक दिया गया है। अब चूंकि ये फॉर्मेट सब जगह है, कई और भी Gold Loan कंपनियां हैं, सरकारी बैंक भी Gold Loan देते हैं, कई प्राइवेट कंपनियां Gold Loan दे रही हैं, तो हमें अब पूरे Gold Loan बाजार में एक खास किस्म की बेचैनी और हलचल दिखाई दे रही है कि जो काम आईएफएल में हो रहा था वो अन्य कंपनियों में भी होने का शक है।
अंशुमान जी, एक बात तो साफ तौर पर नजर आ रही है कि रेगुलेटर हमारे देश में सो नहीं रहा है, वो एक्शन ले रहा है और हमने लगातार तीन एक्शन देखे, पेटीएम, आईआईएफएल और JM Financial. और भी कंपनियां लपेटे में आ सकती हैं क्या जो भी केवाईसी से खिलवाड़ कर रही हैं?
तीन क्यों, आप एचडीएफसी को भी शामिल करिए, आप बैंक ऑफ बड़ौदा को भी शामिल करिए। एचडीएफसी के ऊपर भी एक्शन हुआ हाल में, बैंक ऑफ बड़ौदा के ऐप पे भी एक्शन हुआ। तो एक पूरी सीरीज़ है भारत में रेगुलेटर्स की तरफ से, खासतौर से आरबीआई की तरफ से। और मुझे नहीं याद पड़ता कि हमने हाल फिलहाल के दशकों में आरबीआई को इतना आक्रामक, इतना एग्रेसिव पहली बार कब, आखिरी बार कब देखा था। आरबीआई ने और पूरा वैरायटी ऑफ एक्शंस हैं और अलग-अलग जगह पर है और वहाँ पर एक्शन हो रहे हैं जिन्हें हम लोग मनी सेंट्रल में लगातार बताते रहे हैं कि यहाँ कुछ है, ऐसा हो रहा था। IPO में हमें लग रहा था, देखिए एक्शन हुआ। पेटीएम के कामकाज पे तमाम सवाल पिछले कई सालों से उठ रहे थे, वो सामने निकलकर सामने आ गए। Gold Loan को लेकर आरबीआई की अलग-अलग रिपोर्ट्स इस बात की चेतावनी दे रही थी कि पोर्टफोलियो में कुछ ना कुछ दाल में काला है। इसके अलावा फिनटेक में जो चल रहा है वो आपके सामने है। तो अब आ, जो क्लीनिंग है पूरे सिस्टम की, उसकी, उसे बहुत सख्ती के साथ लागू किया जा रहा है। तो आ, इसलिए मान सकते हैं आप कि बहुत सारी और भी कंपनियां हैं जो इसी तरीके के कारोबार में जुड़ी हैं, उनको भी चेतावनी हो सकती है किस्म की, या उन वहाँ से भी कुछ मामले खुलकर निकल सकते हैं। पर चार बड़े हिस्से भारत के बीएफएसआई सेक्टर में चुनौतीपूर्ण ढंग से निकलकर सामने आए हैं, जो हमारे लिए समझना जरूरी है, क्योंकि या तो हम बैंक के कस्टमर हैं बीएफएसआई के, या बीएफएसआई के इन्वेस्टर हैं, या हम बीएफएसआई की कोई सेवाएं लेते हैं। पहली चीज़ ये कि आ, भारत में जो क्रांति, पूरी की पूरी क्रांति केवाईसी के इजी होने से आई थी, ऑटोमेटिक केवाईसी होने से, आधार का डेटाबेस बनने से, उस क्रांति में अब कई सारी खामियां पाई गई हैं। कंप्लायंस की दृष्टि से भारत का केवाईसी सिस्टम फुल प्रूफ नहीं है, केवाईसी सिस्टम में गंभीर खामियां हैं। उदाहरण यह है कि भारत की एक कंपनी पेटीएम को मनी लॉन्ड्रिंग का दोषी ही पा लिया गया, उसके ऊपर एफआईयू ने जुर्माना लगाया, आ, उसके संचालनों को लेकर। तो पहली चीज़ तो केवाईसी के काम का, केवाईसी को लेकर और कम गहरी चुनौतियां हैं। दूसरा, फिनटेक कंपनियों के कंप्लायंस और गवर्नेंस को लेकर चुनौतियां हैं, उनसे कुछ किसी चीज़ के लिए उन्होंने लाइसेंस रख, ले रखा है, कोई दूसरा काम वो कर रही हैं। और तीसरा हिस्सा हमें IPO के तौर पर दिखाई दिया और चौथा Gold Loan में। तो चार ऐसे सेक्टर हैं जिन चार सेक्टर्स में, में अब कई सारे सारी उलझनें और समस्याएं दिखाई दे रही हैं। आने वाले समय में हमें लगता है यहाँ कुछ और सफाई, कुछ और कार्रवाइयाँ हो सकती हैं।
बिल्कुल, और पेटीएम से ही जुड़ी एक और खबर अब लेकर आते हैं। पेटीएम पर आरबीआई की सख्ती और 15 मार्च की डेडलाइन के बीच पेटीएम के फाउंडर विजय शेखर शर्मा ने चुप्पी तोड़ी है। शर्मा ने कहा कि वो आरबीआई के एक्शन से घबराए नहीं है, बल्कि पेटीएम को एशिया की सबसे बड़ी फिनटेक कंपनी बनाएंगे। शर्मा ने कहा कि आरबीआई की सख्ती ने हमें भविष्य का रोड मैप तैयार करने का मौका दिया है। हालांकि उन्होंने ये नहीं बताया कि पेटीएम को सबसे बड़ी फिनटेक कंपनी कैसे वो बनाएंगे। तो कैसे उभरेगा पेटीएम, जो कुछ हुआ इस पर, और विजय शेखर शर्मा के ये दावे अभी बंद नहीं हुए हैं।
विजय शेखर शर्मा कंपनी को में के निवेशकों में और बाकी लोगों में उत्साह बढ़ाने के लिए कंपनी के चेयरमैन साहब अपेक्षा कर सकते हैं, पर कोई प्लान नहीं है। कोई उनकी बातचीत जो आज इंटरव्यू आया उससे दिखाई नहीं दिया कि पेटीएम के पास कोई प्लान है, क्योंकि पेटीएम के बिजनेस की जो रीढ़ थी, जो बुनियाद था पेटीएम बैंक पेमेंट बैंक, उस पर कार्रवाई हो गई, वो बंद होने वाला है, उस पर एडमिनिस्ट्रेटर बिठाए जाने की बात चल रही है, उसे किसी दूसरे बैंक को दिया जाने की बात है। इसके अलावा बाकी कारोबार कैसे चलेंगे? एशिया की सबसे बड़ी कंपनी बनाना तो आ, आ, थोड़ी महत्वाकांक्षी बात हो सकती है, लेकिन निवेशक और ग्राहक पेटीएम से आ, से एक प्लान की अपेक्षा कर रहे थे, ये उम्मीद कर रहे थे कि वो उन करेक्टिव मेजर्स के बारे में बताएं जिससे ये ब्रांड और जिससे इसकी सेवाएं उभर पाएंगी, लेकिन वैसा कुछ अभी ठोस रूप से दिखाई नहीं दिया है।
ठीक है, सो बड़े बोल तो नजर आ रहे हैं, प्लान नहीं नजर आ रहा है जिसको देखना चाहते हैं उनके जो यूजर हैं, जो उनको इस्तेमाल करते थे और उनको प्लान चाहिए, बड़े बोल से काम नहीं चलेगा। अगली खबर, सरकार राजमार्गों की लंबाई की गणना करने के लिए एक नई पद्धति को अपनाने की योजना बना रही है। राजमार्ग की लंबाई की गणना करने का मौजूदा पारंपरिक तरीका बंद हो जाएगा। नई पद्धति के तहत एक किलोमीटर के चार लेन वाले राजमार्ग को चार किलोमीटर की सड़क माना जाएगा। मौजूदा समय में इसको एक किलोमीटर की सड़क माना जाता है, फिर चाहे लेन की संख्या इसमें कितनी भी हो। आ, क्यों इस पॉलिसी को बदलने की जरूरत पड़ी?
पिछले दो तीन साल से इस पर तमाम सवाल और तमाम आ, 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 विवाद भी रहा है कि भारत में राजमार्ग की जो पैमाइश की जा रही है वो कैसे की जा रही है, क्योंकि जब आप एक किलोमीटर की सड़क में चारों लेन को एक साथ मानेंगे तो सड़क निर्माण की गति बढ़ती हुई दिखाई देगी। दोनों तरफ से तर्क है। ग्लोबल नॉर्म्स ऐसे हैं जिनमें कि अलग अलग लेन्स को एक लेन की की लंबाई को जोड़ा जाता है। तर्क भी ये है क्योंकि चारों चार लेन बन रही हैं, चार जगह लागत लग रही है, चारों जगह काम हो रहा है, चार जगह खर्च शुरू हो रहा है, तो सड़क में उन चार लेन को एक साथ जोड़ा जाए। तो आधिकारिक रूप से सरकार अब जो चार लेन या दो लेन जो भी बनेगी उनकी दोनों को मिलाकर सड़क निर्माण की लंबाई को नापा जाएगा। इसको लेकर काफ़ी गफलत थी जो स्पष्ट रूप से सामने आ गई है। एक और महत्वपूर्ण बात सरकार की तरफ से यह भी तय की गई राजमार्ग व्यवस्था में कि अब देश में अधिकतम सड़कें डबल लेन की होंगी। सिंगल लेन की ज़्यादातर सड़कें ख़त्म कर दी जाएंगी, केवल हिली रीजन्स में सिंगल लेन की सड़कें रहेंगी। ज़्यादातर भारत में जितनी सिंगल लेन सड़कें हैं अब उनको टू लेन सड़कों में बदला जाएगा और उनके साथ पेवमेंट्स भी बनाए जाएंगे। हालांकि ये बातें सुनने में और हमें अच्छी लगती हैं, पर आप रोड सेक्टर की जो पिछली परिस्थिति है उसे भी देखना ज़रूरी है। एनएचएआई ज़बरदस्त घाटे में है, कर्ज में फंसा हुआ है, उसे बनी हुई सड़कें बेचने की, आ, के, आ, की, के लिए कहा गया है। तो रोड सेक्टर में डेवलपमेंट भी है, पर इनहेरेंट वीकनेस और चुनौतियां और कर्ज की समस्या भी बनी हुई है।
अगली खबर, निवेश मांग बढ़ने की संभावना और अमेरिकी डॉलर में नरमी की वजह से गोल्ड का भाव नई रिकॉर्ड ऊंचाई स्तर पर पहुंच गया है। मंगलवार को घरेलू वायदा बाजार में कीमतों ने पैंसठ हजार एक सौ चालीस रुपए प्रति 10 ग्राम की नई रिकॉर्ड ऊंचाई को छुआ। विदेशी बाजार में भी भाव जो है इक्कीस सौ पचास डॉलर प्रति औंस के करीब पहुंचा हुआ है, जो करीब 11 महीने के ऊपरी स्तर पर है। गोल्ड फिर से एकदम हॉट कमोडिटी बनता हुआ, क्या आउटलुक है अंशुमान जी?
गोल्ड के आउटलुक में बहुत कुछ इस पर निर्भर करता है कि जेरोम पावल यानी फेडरल रिजर्व के चेयरमैन क्या कहते हैं और अमेरिका का जॉब्स का डेटा जो आने वाला वो क्या बता रहा है। ये माना जा रहा है कि एक पक्ष का ये मानना है कि ब्याज दरों में कमी की संभावना है, उसको लेकर कुछ संकेत दिए जाने की बात है। पिछली बैठक में तो फेड ने स्पष्ट रूप से मना कर दिया था कि ब्याज दरों में बढ़ोतरी नहीं होगी, पर कमी की कोई संभावना नहीं है। और अगर माना जा रहा है कि अगर वो, वो वहाँ से कोई ठोस संकेत आते हैं तो थोड़ा करेक्शन आ सकता है, नहीं तो सोने में लंबे समय से चली आ रही मजबूती बनी रहेगी। दो हज़ार एक सौ बयालीस, एक सौ पैंतालीस डॉलर पर औंस का रेट सोने का चौंकाने वाला रेट है। और हम आपको लगातार पिछले पूरे साल ये बताते रहे हैं कि फ़िलहाल जो परिस्थितियां पूरी दुनिया में हैं, मैक्रो इकॉनमी के स्तर पर, मंदी के स्तर पर, महंगाई को देखते हुए, ऐसी स्थिति में गोल्ड को लेकर अभी आउटलुक काफ़ी बुलिश है, काफ़ी तेज़ी का है जो बना हुआ है और शायद अगले कुछ महीने तक ये कैरी करेगा।
ठीक है, तो अनिश्चितता का और गोल्ड का रिश्ता जो है वो अभी भी प्ले अप करता हुआ और गोल्ड में हम देख रहे हैं रिकॉर्ड तेजी। अगली खबर, अर्थव्यवस्था में सुस्ती की मार से जूझ रहे चीन ने 2024 के लिए जीडीपी ग्रोथ का लक्ष्य पांच फीसदी रखा है। बढ़ती बेरोजगारी के बीच चाइना ने शहरी क्षेत्रों में इस साल एक करोड़ बीस लाख नए रोजगार का लक्ष्य तय किया है। इस साल शहरों में बेरोजगारी दर पांच दशमलव पांच फीसदी के आसपास रहने का अनुमान है उनका। चीन ने 2024 के लिए सक्रिय राजकोषीय नीति और विवेकपूर्ण मौद्रिक नीति जारी रखने की बात कही है। साथ ही सकल घरेलू उत्पाद के मुकाबले घाटे को तीन प्रतिशत पर रखा जाएगा। चीन का सरकारी घाटा 2023 के बजट आंकड़े से लगभग 26 अरब डॉलर बढ़ जाएगा। पिछले साल चीन ने पांच दशमलव दो प्रतिशत की वृद्धि दर्ज की थी। अंशुमान जी, चीन में ये पांच फीसदी का ग्रोथ आपको क्या लग रहा है, अचीवेबल दिख रहा है?
चीन की जो जिसको चीन की आप संसद कहें, चीन की नेशनल पीपल्स कॉन्फ्रेंस, उसका अधिवेशन था और वो अधिवेशन इसलिए पूरी दुनिया की निगाहों में होता है कि वहाँ चीन की सरकार अपने आर्थिक लक्ष्यों के बारे में, नीतियों के बारे में घोषणा करती है। तो चीन के जो प्रीमियर हैं उन हैं ली क्वांग और चीन के प्रेसिडेंट देंग और चीन की पूरी कैबिनेट वहाँ आकर अपने कार्यक्रम को घोषित करती है। अब आप कल्पना करिए कि वो चीन जो कभी आठ परसेंट, नौ परसेंट, दस परसेंट की विकास दर को सामान्य मानता था, वो पाँच फीसदी की ग्रोथ रेट के लिए जूझ रहा है। पाँच फीसदी पर रोकने का लक्ष्य रखा गया है। और इसके साथ दूसरी बड़ी चुनौती है कि चीन की आर्थिक विकास दर जितनी तेजी से नीचे गिर रही है, बेरोजगारी की समस्या वहाँ उतनी ही जटिल होती जा रही है। तो इसलिए इस कार्यक्रम में पाँच फीसदी की आर्थिक विकास दर का लक्ष्य रखा गया और रोजगार जोड़ने की बात कही गई है। हालांकि जो परिस्थिति चीन के बाजार में अभी दिख रही है, खासतौर से रियल एस्टेट सेक्टर में, उसे देखते हुए बहुतों को लग रहा है कि चीन के लिए पाँच फीसदी की आर्थिक विकास दर भी हासिल कर पाना मुश्किल होगा, पाँच फीसदी से नीचे ही रहने की संभावना है।
और वक्त हो गया है झटपट खबरों का। अमेरिकी शॉर्ट सेलर हिंडनबर्ग की रिपोर्ट से अदानी ग्रुप लगभग उबर चुका है, लेकिन ग्रुप पर कर्ज का बोझ लगातार बढ़ रहा है। अदानी ग्रुप की ओर से लिया गया ये कर्ज पिछले साल से लगभग एक चौथाई ज्यादा है और वित्त वर्ष 2023-24 में इसके बढ़कर 26 अरब डॉलर तक पहुंचने का अनुमान है। वित्त वर्ष 2023 के आखिर में अदानी समूह पर करीब 21 अरब डॉलर का कर्ज था। कर्ज बढ़ने के बावजूद मार्च अंत तक शुद्ध कर्ज और एबिटा रेशियो दुगना रहने का अनुमान जताया जा रहा है। अगली खबर, डीएलएफ दिल्ली एरोसिटी में अंडर कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट्स को खरीदने जा रही है। इसके लिए कंपनी भारतीय रियल्टी के साथ बातचीत कर रही है। एरोसिटी को 1.7 करोड़ वर्ग फुट में विकसित किया जा रहा है। इससे 50 लाख वर्ग फुट क्षेत्र रिटेल का होगा। प्रोजेक्ट पूरा होने के बाद इससे 5000 करोड़ रुपए सालाना रेंटल इनकम आने की भी उम्मीद है कंपनी को। 27 बड़ी और मंझौली रियल एस्टेट कंपनियों को जीएसटी नोटिस के बाद इस सेक्टर ने वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन से दखल की गुहार लगाई है। प्रमुख रियल एस्टेट कंपनियों की तरफ से अपनी सहायक कंपनियों को दी गई कॉर्पोरेट गारंटी पर टैक्स का भुगतान नहीं किया गया था। इस मद में 18% जीएसटी लगती है। Goods and services tax authority ने इसे लेकर नोटिस भेजे हैं। प्रोजेक्ट के लिए बनाए गए एसपीवी में ब्रांड के इस्तेमाल के लिए इंट्रा ग्रुप रॉयल्टी भुगतान को लेकर भी रियल एस्टेट कंपनियों को नोटिस दिए गए हैं। चीन की इलेक्ट्रिक कार कंपनी बीवाईडी भारतीय बाजार में अपनी उपस्थिति मजबूत करना चाहती है। Company premium electric vehicle segment में अपनी पकड़ मजबूत करने के लिए भारत में 30 लाख रुपए से अधिक कीमत वाली इलेक्ट्रिक कारों की नई रेंज पेश करेगी। कंपनी ने हाल ही में इलेक्ट्रिक सेडान सील को 41 लाख रुपए की कीमत में लॉन्च किया था। तो झटपट खबरों पर अंशुमान जी, कौन सी खबर है जिस पर आपकी नजर गई?
दो महत्वपूर्ण खबरें। एक तो अडानी का कर्ज पिछले पूरे साल हमारे भारत, भारत के, के न्यूज़ स्पेस में, फाइनेंशियल न्यूज़ स्पेस में, दुनिया में अडानी का कर्ज चर्चा में रहा। अडानी समूह ने 2022 में कर्ज को एक लेकर एक रिपोर्ट आई थी, उसके बाद अडानी समूह का राइट्स इशू आया, फिर उसे वापस लिया गया और कर्ज में के डिफ़ॉल्ट होने के खतरे दिखाई दिए। ताज़े आंकड़े आए हैं जो बता रहे हैं कि अडानी समूह का कर्ज करीब 26 बिलियन डॉलर है, जो रिकॉर्ड लेवल पर है। पर कर्ज को नापने का जो रेशियो है उस हिसाब से जो कंपनी का एबिटा है उसकी तुलना में जो नेट डेट का रेशियो है वो दो गुने के आसपास है, जो कि पिछले साल तीन दशमलव तीन गुना था। यानी कंपनी के के रेवेन्यूज़ में और इनकम में बढ़ोतरी के कारण कर्ज तो बढ़ा है, पर कर्ज के की की गंभीरता को दिखाने वाला सूचकांक थोड़ा आराम और राहत का संकेत दे रहा है, ऐसा दिखता है। और दूसरी महत्वपूर्ण खबर रियल एस्टेट सेक्टर से। रियल एस्टेट सेक्टर में कुछ अनोखा काम हुआ। रियल एस्टेट सेक्टर में कंपनियां आप क्या कर रही हैं कि एक कंपनी अपनी और सब्सिडरी स्पेशल पर्पस व्हीकल कंपनियों को को कॉर्पोरेट गारंटी दे रही है, यानी कंपनी कर्ज अपने नाम से लेती है और किसी दूसरी सब्सिडरी एसपीवी कंपनी को देती है जो किसी रियल एस्टेट प्रोजेक्ट को इम्प्लीमेंट करती है, उसे ब्रांड भी देती है और उस पर रॉयल्टी लेती है। जीएसटी ने इस मामले को पकड़ लिया। पैंतीस सौ करोड़ रुपए की टैक्स देनदारी निकाली गई, अट्ठारह सौ करोड़ रुपए वसूल लिए गए। जीएसटी का मानना है कि ये जो लेन देन है ये टैक्स के दायरे में आता है। अब कंपनियां वित्त मंत्री के दरवाजे पर हैं कि उन्हें इससे रियायत मिल जाए।
इसी के साथ आज के मनी सेंट्रल में इतना ही। शुक्रिया अंशुमान जी इस विश्लेषण के लिए। आज के शो को यही रैप अप करते हैं। कल फिर मुलाकात होगी शाम को सात बजे मनी सेंट्रल में जुड़िएगा और आपके कमेंट्स का, आपकी प्रतिक्रिया का हमें इंतजार रहेगा, तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कैसा लगा आपको मनी सेंट्रल और किन खबरों पर आपका ध्यान गया जो आपको ज़्यादा समझ आई हमारे इस विश्लेषण में। Thank you so much. नमस्कार।
पैसे ही का तमाम ये कंबो दीवार है, कैसा ही रंगो रूप है पैसा ही माल है।